नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Fast Study Planner में। दोस्तों देखिए, ये यूट्यूब पर मेरा एक चैनल है Fast Study Planner के नाम से। इस पर बहुत सी वीडियो पड़ी हैं, ये तो आप जानते ही होंगे। मैं वीडियो डेली डालता हूँ, आप अपडेट देखते रहते होगे इस पर। तो देखिए, इसमें एक हमने पोल कराया था। पोल क्या था वो, जैसे कि आप यहाँ पर होम है, ये ये होम है, ये वीडियो है, ये शॉर्ट वीडियो है चैनल की, ये प्लेलिस्ट है और ये है कम्युनिटी टैब। तो जैसे ही हम कम्युनिटी टैब पर जाते हैं, इसमें देखिए ये मैं कम्युनिटी टैब पर गया तो इसमें यहाँ पर देखिए ये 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 मैंने एक क्वेश्चन पूछा था कि किसके पास ज़्यादा अधिकार है। तो मैंने दो पोस्ट का इसमें कंपैरिजन किया था, एक तो समीक्षा अधिकारी उत्तर प्रदेश सचिवालय और एक दरोगा यूपी पुलिस में। तो इसमें तीन सौ इक्यासी लोगों ने जवाब दिया है इसका, यानी वोट किया है इसमें, दस ने लाइक भी किया है। तो इसमें मुझे ये विडंबना हुई कि जो ज़्यादा अधिकार है वो बानवे परसेंट लोगों ने समीक्षा अधिकारी उत्तर प्रदेश सचिवालय को बताया है, जबकि ये गलत है। जो अधिकार है वो दरोगा के पास ज़्यादा हो होते हैं किसी भी राज्य की पुलिस में। दरोगा ये मत समझिए कि जो सब इंस्पेक्टर है B S F, C R P F, C I S F, I T B P S S B, इन वा ये वाला सब इंस्पेक्टर नहीं, ये तो एक सिक्योरिटी गार्ड का इंचार्ज समझिए। दरोगा किसी भी राज्य की पुलिस का जो थाने वाला होता है उसके पास इतने अधिक अधिकार हैं। देखिए, ये समीक्षा अधिकारी आपको नाम से लग रहा होगा, लेकिन ये एक ऑफिस वाली उत्तर प्रदेश सचिवालय में उत्तर प्रदेश की सर्वोच्च संस्था में नौकरी है, ये बात अलग है, लेकिन है तो एक ऑफिस की नौकरी ही। तो इसमें इतने अधिकार नहीं होंगे जितने कि एक दरोगा के पास हैं। दरोगा के पास जो सी आर पी सी है यानी क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, इसमें घर में घुसने से लेकर चेकिंग करने का, दंड देने का, हर चीज़ का अधिकार दरोगा के पास है। आपने कहावत भी सुनी होगी कि एक दादाजी जब पहुंचा जज के पास अपना केस जीतने के बाद, बीस साल बाद वो केस जीता था, तो जज ने कहा कि दादाजी हमारी न्याय व्यवस्था पर आपको विश्वास है, अपने लड़के को जज ही बनाना। तो उस बूढ़े व्यक्ति ने कहा कि मैं जज नहीं, मुझे तो दरोगा की पावर का एहसास हो गया, क्योंकि जो दरोगा ने मुझसे बीस साल पहले कहा था कि पाँच हज़ार रुपये दे दो, यहीं पर केस रफा दफा करता हूँ, यहाँ तक आता ही नहीं है केस। तो देखिए, फील्ड की जो जॉब होती है उसमें पावर होती है अधिक, और ऑफिस वाली में होती हैं कम। लेकिन ये इससे ग्रेड पे में ज़्यादा है दरोगा से, दरोगा का है ग्रेड पे बयालीस सौ और समीक्षा अधिकारी का है अड़तालीस सौ। तो ग्रेड पे में तो ज़्यादा है, लेकिन अधिकार और कर्तव्य और जिम्मेदारी है दरोगा की ज़्यादा, क्योंकि ये पब्लिक डीलिंग इसमें बहुत है, डायरेक्ट जनता से जुड़ी हुई नौकरी है। जैसे कि मैं आपको आईएएस में बताऊं तो आईएएस में एक तो कलेक्टर सुना होगा आपने, डीएम। डीएम जो डायरेक्ट जनता से ज़िले का, सरकार का सबसे बड़ा प्रतिनिधि या ज़िले का सर्वोच्च अधिकारी होता है। ये भी पोल मैं कराता रहता हूँ इस तरह के अपने चैनल पर कम्युनिटी में। तो देखिए डीएम को पास जितने अधिकार हैं उतने जो सेक्रेटरी बन जाएगा वहाँ पर सचिवालय में, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट में बने या स्टेट गवर्नमेंट में, उसके पास इतने अधिकार नहीं होंगे जितने कि जिला कलेक्टर के पास होते हैं। तो ये लोगों में बहुत भ्रांतियां हैं, इन भ्रांतियों को तोड़ने के लिए मैं ऐसे क्वेश्चन करता हूं। अब इसमें क्या है, जो जिस पर टिक कर देगा वो, जैसे मैं सचिवालय वाले पे कर दूं तो सचिवालय वाला बानवे परसेंट दिखा रहा है। अब इसे कर दूं तो इसे, जिसने लोगों ने मतलब एक की देखा देखी तो गलत उत्तर को ही सब चुनते चले गए, क्योंकि लोगों ने ज़्यादा समीक्षा अधिकारी का अधिकार बताए तो सबने सोचा कि इसी के होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। ये तो एक बाबू वाली नौकरी है, मानी क्लर्क की है। है तो अधिकारी, बड़ा अधिकारी, रेस्पेक्टेड, मतलब अच्छी जॉब है, रॉयल जॉब है समीक्षा अधिकारी की, लेकिन इसके पास सीमित क्षेत्र है, इसका अधिकार दरोगा के पास ज़्यादा है पुलिस के। तो यही एक छोटी सी वीडियो थी, यदि पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों। और हाँ, बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाए करें, क्योंकि वीडियो मैं डालता हूँ, यदि सब्सक्राइब कर लेंगे तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा जब तक बेल नोटिफिकेशन, बेल आइकन पर क्लिक नहीं करेंगे, क्योंकि तभी आपके पास नोटिस पहुँचेगा और तभी आप वीडियो देखेंगे। आपका सब्सक्राइब करने से ही हमें उत्साह मिलता है वीडियो डालने का, वरना हमारे पास व्यूज से, इनसे लाइक शेयर से कोई मतलब नहीं है। सब्सक्राइब कीजिए और देखिए। धन्यवाद दोस्तों।